हे dolra friends, आज हमलोगे मैच खिलने आएśli अकबरपुर, अज संडे थी यहलता है तो चूटी थी, तो आज हमलोगे मैच मैच हुले कर आएम क्वडने के व Frankly का पीश्ट है !! सामने वाजी टीम वी काफी अछी है, देखते हैं मैच पे जो वे यहां जो श्ट्राइक लिए कि ऊस्ट्राइक लेगा सेंटी नौन श्ट्राइक में गिए अचार ये गीम है पहली बॉल करेगा यूश सेंटी के पहली बॉल आयूश की इसको खेल दिया है लॉंग वान की तरफ आसानी से एक रन वहाँ पर होगा एक बॉल एक रन पर स्ट्राइक लेगा सन्नी इनिंग की दूसरी बॉल के लिए हम लोग यहाँ पर पहले बैटिंग कर रहे हैं पढ़िया बॉल यहाँ पर एक ही रन होगा आप तीसरी बॉल ओवर की संटी के लिए पढ़िया गेन यहाँ पर डॉट बॉल आयूश की इच्छी बॉल यहाँ पर तीन बॉलों में दोरा ना आया अभी तक राख छोपि वाला यूस की और याच और यहाँ यहां पर विकिट आता हुआ पहला विकिट गिटता हुआ स्रेंटिक के रूप में नया बैट्समे नाया शरमा फेस को रेगा पाली बॉल अपन इचाँज़ महाँ पर पढ़िया बॉल यहाँ पर आयूश काफी कसी बॉलिंग आयो इसकी यहां पर इस ट्रेंड वंगा लेंगे पांच बॉलों में दो रहना आया अभी तक लाज बॉल इनिंग ओवर की शर्मा के लिए तो खेल दिया हिलके आतों से कैश था लेकिन विकेट कीपर से बॉल्ड छूटता हुआ चार रन अगला और दूसरे ओवर की पहली गेंद सन्नी सामना करेगा इस बॉल का पहली बॉल का सन्नी के लिए पहली बॉल पढ़िया बॉल तॉट बॉल एड हो गई है बाल एक बाल भी है वो डॉसरी बाल ओवर की फिल्टास बाल जिसको खेल दिया है सामने फिल्डर मौझूद पढ़िया फिल्डिंग वहाँ पे चौका बजाते वे एक ही रहन होगा यहाँ पर बहुत इच्छी फिल्डिंग वहाँ पर अब स्ट्राइक लेंग यहां पर एकी रन आयूश मजूद तीन बॉलों में भी तक दो रन आये हैं अगली गेंद हन्नी के लिए और इंसाइड एच बैट का बॉल गई थर्ड मैन की तरफ एकी रन होगा यहां पर अगली बॉल ओवर की शर्मा के लिए पढ़िया शॉट कवर्स की तरफ चार चार है क्यां कुछ है यहां पर बॉल रुक गई है यह कि रम गई यहांपर दस रन होगा यहांपर अगली बॉल इस होवर की शर्मा संही के लिए डाट पॉल ऐगा दोवर दस रन काफी कछी बॉलिंग करते हैं तो ओर नग ए टीम तो अवर्स से दस रन हो गए अगला अधर मुझूद कैड़ ड्रॉप होता वा और यह च्छे रन पहली बॉल पे च्छे आ गया है पहली बॉल पे च्छका आ गया है आपर कैड़ ड्रॉप होके सोला रन हो गए यहां पर ओवर की दूसरी बॉल करेगा आयूश शर्मा के लिए बढ़िया बॉल यॉर्कल लेंथ एक ही रन हो गए यहां पर स्ट्राइक चेंज करेए दोने बैट्समेंन ने तीसरा बॉल आयूश का सन्नी के लिए बॉल नीचा रहता हुआ टॉट बॉल उथा ही नहीं बॉय बॉल अगला बॉल चौता बॉल ओवर का सन्नी के लिए आयूश का स्लोवर बॉल बॉल उटता हुआ टॉट बॉल यहां पर अगली बॉल ओवर की सन्नी के लिए खेल दिय हैं एक ही रन होगा यहां पर पढ़िया बॉलिंग करती है अभी तक अपनेंट टीम तीन ओवर अठारा रन एक गिन बाकी यह भी पांच बॉलों में ठारा हुए ओवर किलाज बॉल शर्मा के लिए और नीचा बॉल टॉट बॉल पढ़िया बॉलिंग है अभी तक यहां पर अभी तक अठारा रन आए चौथ हवस सन्नी पढ़िया बॉल टॉट बॉल अगली बॉल की सन्नी के लिए और फिर टॉट बॉल समझ में नी आ रहा है ऐसन्नी को कुछ भी यहां पर लगातार दो बॉले डॉट होचके हैं अपर सन्नी और फिर टॉट बॉल तिन बॉल में भी तब कोई रनन नहीं अगली बॉल यहां पर फुल्ट बॉल थाज मार दिया है मिलिट विकेट के आपर से च्छे रन पांच डॉड बॉल होने के बाद एक चकाया है यहां पर पांच यूसे लगाता है यहां पर सिक्स मारा है अगली बॉल यहां पर संदी के लिए एक चक्का मारने का संदी और यह बॉल हवा में जाती भी टॉट बॉल पांच मां ओवर यहां पर आयूश का चौबिस रना वह तक फुल्टास बॉल जिसको खेल दिया है थर्ड मेड़े की तरफ एक ही अलो आयूश की दूसरी बॉल इस ओवर में स्ट्राइक पर संदी फिर से वालक इंसाइड एच लेती वी वहीं पर रहती एक ही रन मिलेगा यहां पर दो बॉलो में दो रन 26 रन स्कोर हो गया है यहां पर अब इस ट्राइक पर शरमा इसको खेल दिया मिटी तरफ की तरह दो लेलो दो लेलो दो और रन होते रहे यहांपर अगली वह यहां पर संदी है दॉर्ड बॉल यहाँ पर अचछी टाइड पाॉलिंग करता हुए यूश अगली बॉल शर्मा के लिए खेल दिया है हमेड विकेड की तरफ एक ही रन होगा यहां पर 29 रन हुए हैं पांच बॉले हुई हैं भी तक सन्नी स्ट्राइक पर सोर में खेल दिया इसको लॉंग आफ की तरफ पांच ओवर थीस आफ़ा इसके वह लिए तार बाव नुट गोवर लेकना यहां अंकित उसके सामने हैं सन्नी बहुत देर से खेल अचेस यह बहुत ही लंबा चक्का मार दिया है पहले गेंट पर फोटक्वारी खेलते हुए हैं पहुल लंबा चक्का मारा है फैंटिस रन हो एक बाल और पहला प्रेसर में लेखते हैं गली बाल पर क्या करते हैं दूसरी बाल और यहां पर यह डॉट बाल डॉट बाल पर दो गेंदे शती सरन हो गया है तिसरी गेंज अचानक चे उठ गई और सर पे बॉल लग गई डॉट बॉल तीन वाल चातिस रन चौथी बॉल फिल्टाज लो और फिल्टाज बॉल और सिंगल ही मिल पाएगा और सिंगल से संतर्ष्क करना पड़ेगा और विष्ट्राइक पर हैं तरुण देखते हैं क्या करते हैं तरुण बहुत देट से खे़ल लहाएं ज्यादा कुछ अच्छ़ा कर नहीं पा है अब देखते हैं इस बॉल पर क्या करेंगे पांच वी बॉल डॉट बॉल पांच बॉल साथ रन ही खर्च के हैं जब कि पहली बॉल पे एक सिक्स आ चुका था उसके बहुत अच्छी बापसी करी है यहां पे बहुत ही बढ़ी असाट लेकिन छे रन चे रन के लिए उसमें रन काफी आगे हैं बहुत ही महगा ओबर का जा सकता है जहां पर आप च्छे ओबर हो गए हैं तेंटारीस रन से दो वर का खेल बचा है देखते हैं दो वर में कितने दन हमाई टीम जुटा पाएगी अधि आप इस साथवा ओबर लेकिर आये हैं अंकुष देखते हैं क्या कर पाते हैं और यह पहली गेन पर सन्नी के लिए पहली गेन अच्छी गेन आपर सिंगल सेसं तोस करना पड़ेगा सिदे फिल्ड्रों के हाथ पे जुशरी बाल ओबर की देखते हैं क्या कर पते यहां पर मिस्फिल्ड ही हो गई लेकिन रन ही नहीं कर पा रहे हैं दोनों लोग हाना हाना में कोई रन नहीं हो पाई एक ही रन हो पाया है दो बॉल पर तिसरी बॉल सन्नी जामना करेंगे तिसरी बॉल का यहां पर इस निक थी कीपर के द्वारा मिस्फिल्डिंग और कैच एक आसान सा कैच छोड़ दिया है देखते हैं सन्नी इस कैच का क्या फैदा उठा पाते हैं और कितने रन टीम के लिए जोड़ पाते हैं पाहूती अच्छा साट बिग हेड सन्नी ने मिल्कुल उठा दिया है यहां पर पांच विवाल के लिए सन्नी तयार क्या ओनलन और यहां पर एक ही रन हो पाएगा बल्ले करनी चिला हिस्सा लगा और अब सिस्ट्राइक पर हैं तरुन तरुन से एक शक्के के उमीद है पू बाइब चुर्ण पर लाश्ट बाले अपर और यह अच्छी बॉल और डाट बॉल इसी के साथ बाइब समात तुछ साथ और बाउन नरब देखते हैं लावर कौन लेकर आता है लेकर पिल देखते हैं का पिल कर पाते हैं पिछला ओवर बहुत ही महँआ गया था 13 रंदियत है इस ओबर में पहली बॉल बहुत ही अच्छी बॉल आगे बढ़कर मानना चाहते थे सक्स बहुत ही बड़ा लेकिन बैट और गेंट कोई संपर्क नहीं अभी तक संदी की बहुत ही गंदी गेन बल्ले वाजी हुई है यहां से मातर पांच बॉले बची है अगली बॉल संद और देखते हैं क्या होता है विकेट होता है या सिक्स पता नहीं अब होती हमां थी फ्राइब बहुत ही लंबा वाउंडरी होने के कारण शक्का नहीं हो पाया और यह बिकर देकर चले आया सन्नी अब बैटिंग के लिए गया है तो अब धरनंजर के लिए और यह बैट से लगके तीछे थर्ड मेन के पास एक ही रंज संतोस करना पड़ेगा आप स्टाइक पेहं तरुन तरुन से थोड़ा उमीद है कि वो एक दो बड़े हीट लगा दें और ओबर को थोड़ा बड़ा करने और अच्छे लच्छ तक हमारी टीम को पहुंचा सकें यहां पर तुसरी बॉल यह पाइर पर जिल गए यहां पर बहुत ही अच्छी बॉलिंग करी है तक कि सामने वाली टीम ने फिलाल काफी विकट खड़ाब है देखते हैं हम लोगों की बॉलिंग कैसी होती है और यह बॉल यह मारा एगेन खड़ी है नीचे फिल्डर है देखत आसान सा कैच आउट तरुन सरवाभी बापस आते हुए और बहुत है खराब बैटिंग यहां पर और यह अब तरुन की जगा लेने जाएंगे साजन जिनका बहुत ही नाम है और आखरी बॉल खेलेंगे साजन देखते हैं क्या कर पाते हैं इसमें अभी एक ही रन आया है ज अच्छी बापसी पिछला उबर काफी मेंगा गया था और यह यहां पर बढ़िया साट लेकिन यह भी कैच डॉप डबल छे रन छे रन कैच डॉप करके छे रन दे दिया और यह इसी शेकी रन के साथ 69 रन पहू थी